हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू माई चैनल यह देख रहे हैं यह रोज किताँ सुन्दर लग रहा है रेड है या ब्राउन कहलो ब्लेक कहलो जो कुछ भी कहलो यह कटिंग से ग्रों किया है मैंने जब यह प्रून किये थे अक्टूवर में सारे अपने गुलाब जब प्रून कि किये थे यह सारे देखे वो रैड ही लग रहा है मुझे और जो है अब तक बोता दिख रहा है तो इसे मैंने कटिंग जब लगाई थी इसकी तो इसी पाटने लगा दी थी तो इसी में लगा दी थी थी मैंने इस जानी रहती थी चैनल दो किम नम हमा या पानी लगाएर तो इसमें हमेशा भी नी रहती है क्योंकि इसमें होल नहीं है नीचे ब्लगूल भी नहीं है इसे ही है तो इसमें मैंने कटिंग लगा दी थी जब प्रूण किये थे, तो कुछ cutting लगाइए थी, साथ-बेगा थी तो यह की ए तयार हो गया था और फिर लगा थी तो यह देखे शुरू होके खतम हो गया नरर देखिए अच्छी खासी cutting हो उखी वही Rat دो इसमें पीख बगार ayya होई तो इसमें सो बहल यह घ्याना तो यह होता है इन में फंगल इंफेक्शन से यह कटिंग बहुत जल्दी मर जाती तो ध्यान रखेगा कटिंग लगा तो ध्यान दें और मौसम भी ऐसा हो गया एकदम ठंडा इसके वैसे प्रॉब्लम शुरू हो गई थी तो यह देखिए यह वाली कटिंग बहुत अच्छे स यह बराबर लगा है तो देखिए इसमें और इस प्राउट यह वाली ब्रांच और निकल रही है और अब थोड़ा सा ना जुक है बस मैंने कलर देखने के लिए इसमें फूल आने दिये बट्स आ गए थे तो आने दिया एक यह भी आ रहा है यह देकिए एक यह बट्स आ र पत verloren में जो ढूरे एक्सपेरिमेंट करते हैं तरह से के आपको कटिंग से लगाने के इच्छा हो तो आप कटिंग से लगा दो कुई नस तो तो त्यार कभी नगा तो इसलिए हमेशा यह वह पर करते रहा में एक्सपरिमेंच करते हैं यह सकता है शाद आपका लग अच्छा हो तो लग जाए या आपके एक्सपर्ट हो जाएं धीरे करके लगाके रखेगा और इसमें देखिए अभी नमी बनी हुई है उसमें नमी नहीं है क्योंकि पानी डाला ही नहीं इसमें थोड़ा सा साइड बर रखिए थी तो इ औरने यह आपके प्लांट को खराब कर देगी पूरी प्लांट को अभी मौसम बहुत सर्द हो रहा है तो इस तरह से मैं यहां पर रखा हुआ है जब कटिंग लगाई थी तब यह च्हाया में रखा था मैं आपको बता देती हूँ यह उसरे मेरे यहां लगा हुआ था यहां यहां तो काफी बड़े-बड़े प्लांट लगे हुए थे उनी के नीचे मैं यहां पर लगा रखी थी और इधर मेरा कमल का प्लांट था यह वाला बाटर ली यह बाटर ली थी तो इसकी हमिलिटी पानी की मिलती रहती थी इसे यहां पर और अच्छे से यहां पर को मत दो-चाल लगा भी दो कि बहुत सारी कट होती है तो दो-चाल लगाने में क्या जाता है भी कुछ और कैंटिंस लगाई हैं इनके लिए कि कि प्रांच कि इतनी मोटी होनी चाहिए मैं आपको बता देती हूं मैं व्रांच होनी होनी ज्यादा प्राणी भी नहीं कि जड़ान से करे सकते हैं तो कारा सकते हैं तो इस तरह सी प्लक है मिल सकते हैं गिर benefic करीजि़ निचल और उनंगे उन्हें निए C demek गुलाब लगाने लगेंगे ना जब आपके हात में आ जाएगा प्रक्टिस हो जाएगी तो बहुत ही इजी लिए ग्रो हो जाते हैं मैंने कई यह कटिंग से लगाया थे प्लांट में इसके गुलाब के तो धीरे-धीरे करके वो मैंने देही दिये लोगों को क्योंकि विक्तों तो है नहीं रोज थोड़ा सा मुझे प्रॉब्लम हो जाती है इनकी पैकेजिंग में तो प्रमेहाे ने जाँ ही दे देती हूं ठाइक तो इस तरह से देखिए यह सा मॉर्जम ही रहा है कि थोड़े मुर्जा भी रह था उदास भी हो रहा है थनगी से हमने ठंड लगर है इसे पाधों को भी ठंड लगती है तो काफी ठंद भी मौसं। हो रहा है यह टाइगर रोज भी थोड़े से इसका टाइगर ग्राइब होने लगा है फूल तो खेल गए हैं काफी खेलें देखिए अब भी आएंगे मगर यह ठंड की वेज़ से थोड़ा सा केत दौर पर ही लगा लीजिए न कटिंग लगा हो से मैं नज दी इस तरह से कट कर रही ऑपर कतिंग कहीं चल गए थी जो से बस ऐसे लगा दी और आम से चलने लगी है तो आप इसी तरह से कटिंग को लगाई है तयार कीजिए ठेसारे प्रांट बना लीजिए अगर जो चलने वाले हो तो चल जाएंगे नहीं तो वेस्ट तो हई है अपका अगर ब्रांज बिकार है फेक ही रहा है तो उसे बिट्टी म दबा दो जैट इहा एक मेने दबा दी थी जाए भलाइंगा दें कट करने में दाथी तो unto- श्काल देती एक ब्रांफंच निकालती एक इसकी लगा देती और दूआ एसकी लगा देती गटिंग Lu चलो देखते हैं करती हूं इसका कुछ तो ये रैड वाला रोज कटिंग मैंने लगाया है Ñ और देख कर करो करो ट्राइ करते रहो कुछ न को सो ओगा ही होगा है ना आप अगर ब्रांच कर रहाresso तो फेकना ही दो है उसे इसे लगा दीजिए, सिंपल, वैसे जिस ब्राइंच पर फूल आ जाते तो इस पर फूल दुवारा नहीं आता है, तो जिस ब्राइंच पर फूल नहीं आ है, उस पर कट करके उसे लगा दो एक्ट्र ग्रोथ जो होती है फालतुगी एनर्जी वेस्ट कर रहे हैं तो उसे कट करके लगा दो इसमें तो मेरे सभी में कलिया आई हुई है बस सूरज निकले तो यह अच्छे से चल जाए है स्प्रे कर दू तो भी खेल जाएंगी नहीं कितनी धेर स सारी कलिया आई है देख रहे हैं एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नो दस ज्यारा बारह तेरा चौधा पंद्रा सोला सत्रा ठारा उननिस बीस मतलब एक बीस और यह कि धर भी है एक इस में भी इधर एक किस यह तो यह किस बाइस कलिया आई हुई है एक ही उस पे यह त ठंड की वह से और एफिट की वह से नहीं खिल पा रहे है और इस परिक नहीं होगा मुझे अब यह तो लेकर आओं मैं आज गई तो जल्दी बाजी में भागाई ठंड की वह से मनी नहीं हुआ पोस्ट ऑफिस गई पोस्ट ऑफिस से भागाई तो ठंडा बहुत हो रहा है टाइम भी हो गया ठंड का भई अभी ठंड नी पड़ेगी तो अर्ट पड़ेगी सोचने वाली बात है और जन्वरी है हाब जन्वरी होने जा रही है तो ठंडा तो होना ही होना है चलो देखते हैं कब तक सूरज महराज नहीं निकलते हैं सुबह कोरा भी बहुत था अभी वीडियो को लाइक करो शेयर करो चैनल को सब्सक्राइब करो और नहीं जनकारी के साथ नहीं वीडियो के साथ पिर मिलेंगे तब तक गाटिंग करते रहिए खुश रहिए बाए बाए फ्रेंड्स